Hello everyone, welcome to the channel A Lot to Learn. Students, हम लोग कर रहे हैं सिक्स क्लास की एसएसटी की बुक का fourth chapter the first cities. बेटा इस चैप्टर के दो वीडियोस मैं पहले अपलोड कर चुकी हूँ, जिनमें हमने क्या पढ़ा है, पुरानी जो हमने खोज की है, सबूत मिले हैं कि पहले भी कोई दुनिया होती थी, तो उन लोगों की दुनिया में जब उन्होंने वो घर बनाए थे तो वो किस टाइप के घर थे, ठीक है, किस टाइप के उनके बाथरूम होते थे, कैसा उनका ड्रेनेज सिस्टम था, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। ठीक है, आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, उन लोगों की सोशल लाइफ कैसी थी, यानी एक दूसरे के साथ उनका बिहेव कैसा था, क्या वो काम करते थे, क्या वो खाते पीते थे। ठीक है, सोशल लाइफ यानी सामाजिक जीवन कैसा था, एक दूसरे के साथ कैसे वो एडजस्ट करते थे। Clear? Let's start the topic. There are many archaeological evidences that prove the Indus Valley Society was highly civilized and had an urban culture. ये बोल रहे हैं हमें कि ऐसे बहुत सारे हमें सबूत मिले हैं जिससे ये प्रूव होता है कि जो इंडस वैली सोसाइटी थी ना, यानी इंडस वैली जो सभ्यता थी, वो काफ़ी अच्छी सिविलाइज थी, हाई क्वालिटी की थी, और उनका कल्चर भी कैसा था, शहरी, बिल्कुल अच्छे से वेल मेंटेन थे, अच्छे से रहते थे। They ate simple food like wheat, barley, milk, fruits and meat. वो क्या खाते थे उस टाइम पे? गेहूँ खा लिए, जौ खा लिए, मिल्क, यानी कि उनके पास जानवर भी थे, है ना, फ्रूट्स वो खाते थे, मीट खाते थे। The discovery of cotton at Mohenjodaro and clay spindles at various sites prove that the people knew the art of weaving. अब ये बोल रहे हैं मोहनजोदड़ो में कॉटन की डिस्कवरी यानी कि कॉटन की खोज और मिट्टी के जो छड़े मिली हैं, यानी कि लंबी लंबी उन्होंने क्या बनाई हुई थी, छड़े बनाई हुई थी मिट्टी की, इससे ये प्रूव हुआ कि वो लोग क्या है, बुनकर की जो कला है उससे भी वाकिफ़ थे, यानी वो लोग चरखा वगैरह भी काटते थे, उन्हें कपड़े की बुनाई भी आती थी। क्लियर? क्योंकि उन्हें कॉटन मिला है, स्प्रिंडल्स मिले हैं, इससे ये साबित हुआ है कि कपड़े की बुनाई भी वो लोग अच्छे से जानते थे। The male figure wearing a shawl on shoulder gives us enough evidence that people had a rich dressing sense. अब हमें एक आदमी का फिगर मिला है, यानी कि ये कह लो कि चित्र मिला है जिसमें उसने क्या किया हुआ है, अपने शोल्डर्स पर शोल डाली हुई है। ठीक है, और ये इस बात का सबूत है कि उस टाइम के लोगों की ड्रेसिंग सेंस काफ़ी अच्छी थी, उन्हें पहनने ओढ़ना अच्छे से आता था। ठीक है, both man and women wore a dress made up of two pieces of cloth. आदमी और औरत ऐसी ड्रेस डालते थे जिसके दो पीस होते थे, यानी कि जैसे आजकल डालते हैं ना सूट सलवार, धोती कुर्ता, ऐसे ही वो लोग भी डालते थे। Clear? Many ornaments such as necklace, earrings, bangles etcetera made of gold, silver, bones and ivory has been Excavated from various sites. अब ये बोल रहे हैं ऐसी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं जिससे ये पता चलता है कि वो लोग क्या है, सजने संवरने के शौकीन थे। जैसे कि चूड़ियाँ मिली हैं, इयररिंग्स मिले हैं, नेकलेस मिले हैं, जो कि क्या है, सोने के भी थे, चांदी के भी, ठीक है। आजकल जो कीमती पत्थर चले हुए हैं बोन्स वगैरह वाले, उनसे बने हुए। जैसी हमारी दुनिया है बिल्कुल ऐसी ही वो दुनिया भी थी, उन्हें भी सभी चीज़ों का क्या था, शौक था, ठीक है। People also took keen interest in decorative themselves and were familiar with a variety of hair styles and decorative item. कि लोगों का अच्छा खासा इंटरेस्ट था अपने आप को सजाने में, ठीक है, और वो डेकोरेटिव चीज़ें जैसे घर को सजाने वाले आइटम्स हैं उनकी भी, या फिर हेयर स्टाइल्स होते हैं अपने आप को सजाने के लिए अच्छे अच्छे, उनसे भी अच्छे फैमिलियर थे, यानी कि उनका भी उन्हें बहुत अच्छा ज्ञान था, नॉलेज थी। वो अपने आप को सजाने में, घरों को सजाने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे। We can also draw inference from various items such as toys, dice, dolls, etc. that the Indus Valley people found time of amusement and recreational activities. और हमें कुछ ऐसी चीज़ें मिली हैं जैसे कि खिलौने मिले हैं, डोल्स मिली हैं, डाइस मिले हैं। इससे ये भी पता चला है कि वो लोग मनोरंजन के या अपने आप का मन बहलाने के लिए काफ़ी ऐसी एक्टिविटीज़ करते रहते थे, वो चीज़ भी उन्हें काफ़ी अच्छी लगती थी, ठीक है। We can also say that the Indus Valley people had artistic skills. ये हम कह सकते हैं कि उनमें एक कला थी, कौशल था कि वो कुछ भी कर सकते हैं, हैं उन्हें हर चीज़ की अच्छी खासी क्या थी, नॉलेज थी, स्किल थी उनके पास। क्लियर? ये तो बात आ गई बेटा रहने की, सजने संवरने की, ठीक है। अब बात करते हैं कि उनका ऑक्यूपेशन क्या था, काम वो लोग क्या करते थे, क्योंकि सिर्फ रहने के लिए, खाने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा ना। अब वो करते क्या थे, ठीक है। Occupation of the people. The people followed different occupation. ये कह रहे हैं कि काफ़ी सारे व्यवसाय, ऑक्यूपेशंस वो लोग करते थे। There were farmers, किसान भी थे, वीवर्स यानी बुनकर भी थे, पोटर्स यानी वो कुम्हार भी थे, मेटल वर्कर्स जो मेटल्स से, डिफरेंट डिफरेंट मेटल्स से चीज़ें बनाते हैं वो लोग भी थे, टॉय मेकर्स खिलौने बनाने वाले भी थे, ज्वेलर्स भी थे, स्टोन कटर एंड ट्रेडर्स पत्थर का व्यापार करने वाले भी थे। यानी कि लोग हर तरीके का काम उस टाइम में करते थे। सेम ऐसी ही दुनिया थी, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं फार्मिंग की, यानी कि लोग क्या करते थे, खेती करते थे। The Indus Valley farmers grew crops and reared cattle. जो इंडस वैली के फार्मर्स हैं वो फसलें उगाते थे, जानवर पालते थे, पशु पालते थे। The main crops grown were wheat, barley, grains, peas, maize, millets and cotton.
यहाँ पर बोला है जो मेन फ़सलें क्या थी वहाँ की, गेहूँ थे, जो जौ थे, अलग अलग टाइप के जो अनाज है, मटर है, ठीक है, मक्का हो गई, कॉटन हो गई, ये ऐसी ऐसी फ़सलें वो लोग उगाते थे। They use ploughs, sickles and various method of irrigation. अब फ़सलें उगाएँगे तो उन्हें फ़सलों से संबंधित औज़ार भी चाहिए, हल भी थे उनके पास, दरातियाँ भी थी, ठीक है, और सिंचाई करने के अलग अलग टाइप के मेथड भी वो लोग यूज़ करते थे। क्लियर? इरिगेशन यानी सिंचाई। People domesticate cattle, sheep and goat. लोग क्या करते थे? पशु पालते थे, भेड़ें पालते थे, बकरियाँ पालते थे। These animals were the source of meat, wool and milk. In animals से उन्हें क्या मिलता था? मीट मिलता था, ऊन मिलती थी और दूध मिलता था। क्लियर बच्चों? आगे देखिए, नेक्स्ट है पोट मेकिंग, यानी कि जिसको हम बोल देते हैं कुम्हार, जो घड़ा बनाने वाले होते हैं या मिट्टी के और बर्तन बनाने वाले होते हैं, ठीक है। Pottery had reached an advanced stage. उस टाइम में पोट्री भी अच्छी खासी स्टेज पर पहुँच गई थी, यानी कि उसने भी काफ़ी क्या कर लिया था, डेवलपमेंट कर लिया था। Pot were made with fine clay and then glazed and decorated. जो अच्छी बढ़िया क्वालिटी की मिट्टी होती है उससे पोट बनाए जाते थे, उनको चमकाया जाता था अच्छा खासा और उनको डेकोरेट किया जाता था, ठीक है। Many pots were painted red with design in black geometric patterns. बहुत सारे पोट्स को क्या किया जाता था, रेड पेंट करके उस पर ब्लैक कलर से डिज़ाइन बनाया जाता था, पैटर्न्स के डिज़ाइन बनाए जाते थे अलग अलग टाइप के, ठीक है बेटा, जैसे इस पिक्चर में बने हुए हैं। क्लियर? अब हमने खेती करने वाले किसानों के बारे में पढ़ लिया, कुम्हारों के बारे में पढ़ लिया। आगे देखिए आर्ट एंड स्कल्पचर, जो मूर्तिकार होते हैं, ठीक है। पोट मेकिंग में बेटा हम घड़ों के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है, जो मिट्टी के बर्तन वगैरह बनाते हैं उनकी बात कर रहे थे। आर्ट एंड स्कल्पचर में क्या है, मूर्तिकार जो है अलग अलग टाइप की मूर्तियाँ जो बनाते हैं उनकी बात करेंगे, ठीक है। Making terracotta toys, terracotta toys है जो मिट्टी को पका के, जैसे कि घड़े बनते हैं वैसे ही मिट्टी के टॉयज़ बना के, कच्ची मिट्टी के टॉयज़, और फिर उनको पकाना, यानी कि वो रेड रेड बन जाते हैं, वैसे वैसे टॉयज़, ठीक है। Statue, figures of animal form a major industry. ये हमें बोल रहे हैं कि मिट्टी के टॉयज़ बनाना, स्टैचू बनाना, एनिमल्स के स्टैचू बनाना, ये काफ़ी बड़ी इंडस्ट्री बन गई थी उस टाइम में, यानी कि लोग अच्छे खासा इनका यूज़ करते थे, ठीक है। A large number of toys like mini carts, dice, marbles, toys, bullocks etcetera have been excavated. ये बोल रहे हैं कि काफ़ी बड़ी मात्रा में बच्चों के खिलौने जैसे कि छोटी गाड़ियाँ हैं, घोड़ा गाड़ियाँ वगैरह हैं, मिट्टी की बनी हुई, ठीक है, मार्बल्स है, डाइस है, वो काफ़ी मात्रा में क्या है, खोजी गई हैं, यानी कि पाए गए हैं उनके सबूत। Two finely sculpture works of art were discovered from Mohenjodaro. यहाँ पर दो अच्छे खासे सबूत मिले हैं, स्कल्पचर मिले हैं मूर्ति की आर्ट की, जिस पे कला की गई है, ठीक है। कहाँ पे मिली है ये मूर्तियाँ? मोहनजोदड़ो में। One is the bust of a man wearing a robe with a shawl clad over one of his shoulder. एक मूर्ति किसकी है? छाती तक की मूर्ति है, यानी आधा इंसान है, ठीक है। उसने क्या किया हुआ है, एक कंधे पर क्या डाली हुई है, शोल डाली हुई है अपने, ठीक है। ऐसा इंसान की मूर्ति मिली है आधी सी, जिसने एक कंधे पर क्या है, शोल डाली हुई है। अब ये बोल रहे हैं ऐसी ही similar to what one find in Mesopotamia, ऐसी ही एक मूर्ति, बिल्कुल सेम ऐसी ही मूर्ति कहाँ मिली है, मेसोपोटामिया में मिली है। ये भी एक सभ्यता है, जैसे हमारी मोहनजोदड़ो है, ठीक है, काफ़ी दूर की है ये, दूसरे विदेशों की सभ्यता है, वहाँ पर भी ऐसी ऐसी एक मूर्ति मिली और हमारे यहाँ भी मिली है। The other is figure of dancing girl made up of bronze. और दूसरी क्या मिली है, दो मिली है ना, हमने अभी अभी पढ़ा कि दो फाइनली स्कल्पचर मिले हैं, दो मूर्तियाँ मिली हैं। एक मिली है ऐसे इंसान की जिसने एक कंधे पर शोल डाली है और दूसरी मिली है डांस करती हुई लड़की की। ये मूर्ति किस चीज़ की बनी हुई है, पीतल की। आगे देखिए बच्चों, आगे है मेटालर्जी। इसका मतलब है धातु शोधन, यानी डिफरेंट डिफरेंट मेटल्स का यूज़ करके अलग अलग आइटम्स बनाना, वो कहलाता है मेटालर्जी, ठीक है। The Indus valley people used bronze, alloy of copper and tin, which was more malleable and stronger than copper. ये बोल रहे हैं हमें कि जो इंडस वैली के लोग हैं ना, वो ब्रॉन्ज यूज़ करते थे, यानी पीतल यूज़ करते थे, तांबा यूज़ करते थे और टीन यूज़ करते थे। टीन भी एक धातु होती है जो क्या है, कॉपर से ज़्यादा स्ट्रोंगर मानी जाती है और कॉपर से ज़्यादा जल्दी शेप में आ जाती है, यानी उसको अगर चोट दें, हथौड़े वगैरह से मार दें तो जिस शेप में चाहें वो जल्दी शेप ले लेती है और मजबूत भी होती है कॉपर से। इन तीनों चारों धातुओं का यूज़ वो लोग करते थे। Copper artefacts like razor, hooks, sickles and axes. Copper से बनी हुई काफ़ी सारी चीज़ें हमें मिली हैं, जैसे कि रेजर हैं, ठीक है, दाढ़ी बनाने वाले होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हुक्स मिले हैं, दरातियाँ वगैरह मिली है, कुल्हाड़ियाँ वगैरह मिली हैं। ये सबूत मिले हैं कि उस टाइम के लोग मेटल का भी वर्क करते थे। क्लियर बेटा, आज की वीडियो में हम इतना ही करेंगे, ठीक है। हमने क्या पढ़ा है कि जो उस टाइम के लोग थे, हड़प्पा सभ्यता के लोग थे, उन लोगों का सोशल लाइफ कैसा था, यानी कि उनका सामाजिक जीवन कैसा था, ठीक है, वो क्या क्या ऑक्यूपेशन अपनाते थे, कैसा व्यवसाय करते थे ज़िंदा रहने के लिए, अपना जीविका कमाने के लिए। इसमें हमने क्या क्या पढ़ा है, वो फार्मिंग करते थे, ठीक है, पोर्ट मेकिंग करते थे, आर्ट एंड स्कल्पचर थे, मेटलरी करते थे, ठीक है। इसके कुछ पार्ट अभी भी रहते हैं, यानी कुछ व्यवसाय अभी हमने नहीं डिटेल में स्टडी किए हैं, जो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Okay, so students read this and understand it. Thanks for watching my videos. Bye, have a nice day.